सो, आज हम बात करने जा रहे हैं आपके आईसीआई के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग कोर्स के बारे में जिसका नाम है information technology training and soft skills course. बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है वो इसलिए क्योंकि अगर आपने ये कोर्स नहीं किया समय रहते हुए तो आपकी जो सीए की डिग्री है वो भी होल्ड हो सकती है। तो इसी से आपको समझ जाना चाहिए कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कोर्स है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इस कोर्स की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में कि कोर्स के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, ये कोर्स किसे करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए, इस कोर्स का क्या ड्यूरेशन होता है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है, वगैरह वगैरह। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगी। तो सबसे पहले मैं आपको एक ये चीज़ बता दूं कि आखिरकार इस कोर्स से आपको क्या फ़ायदे होते हैं। कई स्टूडेंट्स हैं जो सोचते हैं सर क्यों करें कोर्स, क्या फ़ायदा होगा। तो मैंने जो इसके बेनिफिट्स हैं उनको तीन पॉइंट्स में यहाँ पे समराइज़ किया है, ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहला ये है कि complete business manager, see in order to become a complete business manager आपको सिर्फ नंबर्स नहीं, आपके पास कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स भी होने चाहिए। वो जो एक्स्ट्रा स्किल्स है वो आपको इस कोर्स के द्वारा आईसीआई प्रोवाइड करेगा। उसके बाद आपका जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है वो भी इस कोर्स से हो जाएगा एंड साथ ही साथ आपके जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो और ज़्यादा बेटर होते हैं। तो देखिए बहुत अच्छा कोर्स है अगर आप इसे बहुत अच्छे से करते हैं तो। आइए अब हम थोड़ा सा कोर्स की डिटेल्स में चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक समरी दिखाता हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि ये जो कोर्स है इस कोर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका ICITSS यानी कि integrated course on information technology and soft skills. इसके अंदर दो हिस्से हैं, दो पार्ट्स हैं इसके, एक आईटी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एक orientation course है जिसके बारे में अभी हम थोड़ी देर में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और जो दूसरा पार्ट है इस कोर्स का वो है आपका AICITSS यानी कि advanced integrated course on information technology and soft skill. इसके अंदर भी दो टाइप मिलेंगे आपको, एक है आपका एडवांस आईटी और एक है आपका एमसीएस यानी कि मैनेजरियल एंड कम्युनिकेशन स्किल्स। ठीक है, अब चलिए और ज्यादा डिटेल में देखते हैं और बारीकी से समझते हैं इस कोर्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं आपका जो ICITSS details हैं इसके बारे में, यानी कि जो हमारा इंटीग्रेटेड कोर्स है on information technology and soft skills. तो अच्छा, डिटेल में जाने से पहले कई बार स्टूडेंट पूछते हैं कि सर क्या फाउंडेशन के स्टूडेंट्स को भी ये कोर्सेज करने हैं? Answer is no. अगर आप फाउंडेशन में हैं तो अभी आपको इस कोर्स को करने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा, क्या सर ये कोर्स करना कंपलसरी है? जी हाँ, ये कोर्स करना बिल्कुल कंपलसरी है। तीसरी बात, क्या सर डायरेक्ट एंट्री स्टूडेंट जो है इंटरमीडिएट के लिए उनको भी ये कोर्स करना है? जी हाँ, उनको भी ये कोर्स करना है। तो तीन इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मैंने अभी आपको बताई, ध्यान रखिएगा और लिख लीजिएगा। तो चलिए अब थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं और देखते हैं इस कोर्स की डिटेल्स। जैसे कि मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था, इस कोर्स को दो हिस्से में बांटते हैं हम, एक होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग और एक होता है orientation course. ठीक है, सबसे पहले मैं बात करूंगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन कोर्सेज के लिए वो दोनों का सेम है, ठीक है। और वो ये बोलता है कि जब आप सक्सेसफुली रजिस्टर कर लोगे अपने सीए इंटरमीडिएट कोर्स में and before joining the practical training आप ये कोर्स कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि इस कोर्स को करने के लिए आपका सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन होना कंपलसरी है। एक बार रजिस्ट्रेशन हो गया, उसके साथ साथ ज्वाइनिंग द प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, मतलब प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ज्वाइन करने से बिफोर आपको ये कोर्स करना है। तो ये नहीं कि आपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ज्वाइन कर ली फिर आप इस कोर्स को करने जा रहे हो, नहीं, ये पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा। तो अगर आप अगले महीने, फॉर एग्जाम्पल अगले महीने आप अपनी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ज्वाइन कर रहे हो, ठीक है, उसके पहले ये कोर्स हो जाना चाहिए, ठीक है। चलिए, इसके बाद जो ड्यूरेशन है वो मिनिमम छः सिक्स आवर्स है पर डे और पंद्रह दिन के लिए है। इसका भी सिक्स आवर्स है पर डे और पंद्रह दिन, तो पंद्रह और पंद्रह दिन मिला के कितने हो गए, थर्टी डेज, या आप जनरली बोल सकते हो फोर वीक्स। तो ये जो कोर्स है इसकी जो ड्यूरेशन है वो चार हफ्तों की होती है। आइए उसके बाद मैं फीस बता देता हूँ आपको। जो आईटी वाला हमारा ट्रेनिंग कोर्स है इसकी साढ़े छः हज़ार रुपये फीस है और ओरिएंटेशन की सात हज़ार रुपये की फीस है, ये टोटल फीस होगी। सिलेबस बहुत ध्यान सुनिएगा, आईटी ट्रेनिंग में आपको क्या पढ़ाया जाएगा, इसका जो ब्रॉड एरिया है, जो कोर्स है, जो सिलेबस है वो सेक्शन ए में है और इसका जो orientation course है ये सेक्शन बी में है। और सेक्शन ए और सेक्शन बी के अंदर जो कंटेंट है उसका लिंक, यानी कि जो सिलेबस का लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाइए, इत्मीनान से देखिए कि आप इसके अंदर क्या-क्या चीजें कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो ये था हमारा ICITSS की डिटेल्स। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा अब तक कि आपको ये कोर्स कब करना है, अभी करना है या नहीं करना है। अब मैं बात करने जा रहा हूं जो एडवांस कोर्स है हमारा, यानी कि AICITSS। अब इसके बारे में कुछ डिटेल्स ध्यान से देखिएगा। इसके अंदर दो चीजें होंगी, एक तो आपकी एडवांस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग होगी और एक आपका management and communication skill course है, MCS। ओके, अब एलिजिबिलिटी को बहुत ज्यादा ध्यान से देखिएगा। After completion of practical training and before appearing for final, same चीज यहां पे लिखी है। इसका मतलब ये है, ओके, आपने अपनी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग खत्म कर ली है, मतलब देखिए आपका सीए इंटर हो गया, आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग हो चुकी है और अब आप फाइनल में अपीयर करने के लिए रेडी हैं। आप फाइनल में तभी अपीयर कर पाएंगे जब आप ये कोर्स करेंगे, ठीक है। तो फाइनल में आने से पहले, फाइनल में एग्जाम में अपीयर होने से पहले आपको ये कोर्स करना जरूरी है। आपके मन में ये थॉट आ रहा है कि सर क्या, अ, इंटर क्लियर करने के बाद होगा? डेफिनेटली इंटर यहाँ पे क्लियर होना आपका जरूरी है अगर आप ये एडवांस कोर्स करना चाहते हैं तो। नाउ ड्यूरेशन देख लेते हैं, तो देख लीजिए सेम है, मिनिमम छः घंटे है एक दिन के और पंद्रह दिन, यहाँ भी छः घंटे एक दिन का और पंद्रह दिन, कुल मिला के हो गया तीस दिन, या आप बोल लीजिए फोर वीक्स, ठीक है। तो इस कोर्स का भी जो ड्यूरेशन है वो चार हफ्ते का ही है, पिछले कोर्स का ड्यूरेशन भी आपका फोर वीक्स का ही था। बात करते हैं फीस की, तो यहाँ पे साढ़े सात हजार रुपये फीस है आपके जो एडवांस आईटी की ट्रेनिंग कोर्स है, और सात हज़ार रुपये फीस है आपके एम सी एस कोर्स की। बात करते हैं इसके सिलेबस की, तो इसका सिलेबस आपको सेक्शन सी में मिलेगा और इसका सिलेबस आपको सेक्शन डी में मिलेगा और इन दोनों के सिलेबस आपको नीचे जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे लिंक के तौर पे मिलेंगे। आप वहाँ जाइए, एक्सेस करिए और देखिए कि आप इसके अंदर क्या कवर करने वाले हैं और इसके अंदर भी आप क्या कवर करने वाले हैं। तो ये था एक डिटेल डिस्कशन आपके इन दोनों कोर्सेज के बारे में। नाउ कई बार स्टूडेंट ये भी पूछते हैं कि सर ये तो ठीक है, कोर्स तो हमें पता है, हमें ये सब डिटेल्स पता है, हमें ये बताओ कि हम इसको कोर्स को करें कैसे, यानी कि इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है। तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स मैंने आपके लिए रखे हैं, ध्यान से देखिएगा। नाउ सबसे पहली बात कि यहाँ पे ना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल होगा, ठीक है, एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल है। इस पोर्टल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाइए उस पर क्लिक करिए, आप सीधे अपने आईसीएआई की वेबसाइट में पहुंचेंगे जहां से आप इस कोर्स के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। आफ्टर डूइंग द रजिस्ट्रेशन आपको जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप होती है उसे डाउनलोड करना है और उसे प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद आप पाएंगे कि उस फॉर्म के एक्नॉलेजमेंट फॉर्म के अंदर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के बारे में है जो आपको डॉक्यूमेंट्स इस फॉर्म के साथ भेजने हैं। किसको? Send it to POU, programme organising unit. तो इनको आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स सेंड करेंगे और ये जो पीओयू है ये आपके आईसीएआई का एक हिस्सा है, एक सेंटर है जो आईसीएआई के ही सेंटर्स होते हैं जहां पे ये सारे कोर्सेज कंडक्ट किए जाते हैं फोर फोर वीक्स के लिए। और ये डॉक्यूमेंट्स आपको एटलीस्ट दो दिन पहले बैच स्टार्ट होने के भेजना है। तो सपोज करिए कि आपका बैच 20 तारीख को स्टार्ट हो रहा है, तो ये डॉक्यूमेंट्स वहां पे दो दिन पहले यानी कि 18 से पहले पहुंच जाने चाहिए। तो एक सिंपल सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, ठीक है। तो प्लीज़ आप लिंक को एक्सेस करिएगा और देखिएगा और वहां जाकर रजिस्ट्रेशन करवाइएगा अगर आप अभी एलिजिबल है इस कोर्स के लिए तो। तो ये थे एक डिटेल डिस्कशन आपके information technology and soft skills course के बारे में। आई होप आपको अच्छे से क्लैरिटी आ चुकी होगी and now you know okay whether you are eligible right now और नॉट. ओके, चलिए, थैंक यू.